इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं vauld के लेटेस्ट अपडेट के बारे में ऑन the crypto payment. जी हाँ, तो vauld ने अपने जितने भी रिमेनिंग जो क्रेडिटर्स थे उनको यहाँ पे जो है टोकन बैलेंस वगैरह बांटना स्टार्ट कर दिया है। तो जैसे आप अपने अकाउंट के अंदर लॉगिन करेंगे तो हो सकता है आप लोगों को यहाँ पे अपने बीटीसी, इथेरियम, जो भी एक्स एक्सआरपी, जो भी आपके कॉइन्स वगैरह हैं वो यहाँ पे आपको कुछ विड्रॉलेबल कॉइन्स यहाँ पे दिखने लग जाए। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि आरडीए के बाद में आपको कितना payment as a VRT creditors या जो पीआरटी क्रेडिटर्स है उनको मिलने वाला है, कैसे आप अपने क्रिप्टो कॉइन्स को यहाँ पे ट्रांसफर कर सकते हैं, उसकी क्या कॉस्ट, क्या फीस आने वाली है, क्या 100% रिकवरी यहाँ पे आपको मिलने वाली है, नहीं मिलने वाली है, vauld के पास में आप कितना पैसा बचा है आपको देने के लिए। तो गाइस ये सारी जानकारी मिलने वाली है आपको इस वीडियो के अंदर। साथ में गाइस यहाँ पे मैंने जो है एक टेलीग्राम ग्रुप जो है यहाँ पे क्रिएट करने का मैंने डिसाइड किया है, वो भी स्पेशली इंडियन क्रिएटर्स के लिए। तो उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। और vauld से रिलेटेड जितने भी अपडेट है मैंने एक पूरी डेडिकेट यहाँ पे प्लेलिस्ट बना रखी है, इसकी लिंक भी मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। तो गाइस पहले बात करते हैं कि अभी तक क्या क्या चीजें हो चुकी है। तो आप लोगों को पता होगा आपके पास में दो ऑप्शन थे बेसिकली, एक था पीआरटी क्रेडिटर्स का, उसके लिए वोटिंग सिस्टम था, अगर जिसने भी जिन लोगों ने भी उसके अंदर वोट किया था वो उसके अंदर यहाँ पे शामिल हो चुके हैं। दूसरा जो ऑप्शन था वो वीआरटी क्रेडिटर्स का, जिसको हम लोग वेरिएबल रिकवरी ट्रैक बोलते हैं, और उसके अंदर भी आपको दो ऑप्शन दिए गए थे। एक था आपका आरडीए का, जिसके अंदर आपको 30 से 55% तक बिडिंग करनी थी और जिनकी भी बिडिंग यहाँ पे एक्सेप्ट हुई है उनको यहाँ पे पैसा ऑलरेडी यहाँ पे मिल चुका है। बस वहाँ पे डिसएडवांटेज ये था कि सिंपली आपको 30 से 55% तक का पैसा जो है लेकर के स्कीम से निकल जाना था, मतलब उसके बाद में आपके जितने भी क्लेम्स थे उनको राइट ऑफ कर दिया जाएगा। और गाइस बाकी के जो क्रेडिटर्स है जिन्होंने यहाँ पे वोटिंग वगैरह नहीं की थी वो बाय डिफॉल्ट ही वीआरटी के अंदर यहाँ पे जो है फॉल होने वाले थे। इवन इसको चेक करने के लिए जैसे आप अपने vauld के अकाउंट के अंदर लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं select track for the token recovery, यहाँ पे आपको आराम से जो है जो भी आपका ट्रैक होगा वो आपको सिंपली तरीके से यहाँ पे दिख जाएगा। अब गाइस बात करते हैं कि कितना पैसा जो है vauld के पास में लिक्विड के अंदर था और कितना पैसा इन्होंने यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट वगैरह किया है। तो देखिए यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो ओवरऑल जो है यहाँ पे जैसे मैंने बताया कि दो टाइप के क्रेडिटर्स हो गए, एक वीआरटी क्रेडिटर्स हो गए, एक पीआरटी क्रेडिटर्स हो गए। तो अगर मैं इनके पास में असेट्स की बात करूँ तो 92 मिलियंस जो है डॉलर्स जो है बेसिकली यहाँ पे वीआरटी क्रेडिटर्स को मिलने वाले थे और उसके अंदर मतलब जो नेट था वो केवल 70 मिलियन डॉलर का अमाउंट था। तो उसमें से अगर मैं बात करूं तो वीआरटी के अंदर जिन लोगों ने भी आरडीए के अंदर पार्टिसिपेट वगैरह किया था वो 33 मिलियन डॉलर उन लोगों के अंदर यहाँ पे बढ़ चुके हैं। और अप्रूवल जो क्लेम्स हुए थे वो 250 मिलियन डॉलर्स के समथिंग थे, मतलब जो टोटल वीआरटी का क्राइटेरिया था। तो अभी इनके पास में जो अप्रूव क्लेम हुआ है टोटल वो 217 मिलियन डॉलर्स का है। यानी असेट्स अगर आप देखेंगे बांटने के लिए वो उनके पास में केवल 70 है, जबकि जो लाइबिलिटीज है वो 217 मिलियन डॉलर्स की है। तो अल्टीमेटली आप कह सकते हैं केवल 32% की यहाँ पे रिकवरी होने वाली है। और जो पीआरटी क्रेडिटर्स की अगर मैं बात करूं तो उनके लिए यहाँ पे 28 मिलियन डॉलर्स थे और नेट होके 26 मिलियन डॉलर्स थे। और जो लाइबिलिटीज़ है इनके पास में जो पीआरटी जितने भी क्रेडिटर्स है जिनका क्लेम यहाँ पे अप्रूव हुआ है वो 75 मिलियन डॉलर्स का है। तो ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं 35% की यहाँ पे रिकवरी हो सकती है। तो गाइस बात करते हैं बेसिकली कि vauld ने क्या किया है। vauld ने सबसे पहले जो भी आरडीए वाले क्लेम्स थे उनको पैसा यहाँ पे बांटना शुरू कर दिया था और मैंने अपने वीडियो के अंदर अपडेट भी किया था।
आप देख सकते हैं मेरे पास में जितने भी कॉइन्स थे जो सारे यूएसडीसी के अंदर कन्वर्ट हो चुके थे। मैंने भी यहाँ पे आरडी के अंदर पार्ट पार्टिसिपेट वगैरह किया था और मुझे यहाँ पे जो है अपना ऑलमोस्ट जो है 55 समथिंग मुझे यहाँ पे क्लेम जो है मिल गया था। तो ये मैंने टोकन्स अपने विड्रॉल वगैरह कर लिए थे। अब गाइस बाकी के जो जितने भी कॉइन्स थे वो भी मैंने आरडीए के अंदर पार्टिसिपेट किए थे, लेकिन उसके अंदर मेरी बिडिंग यहाँ पे रिजेक्ट हो गई थी, तो इसलिए बाय डिफॉल्ट ही मेरा रिमेनिंग वेरिएबल रिकवरी ट्रैक्स के अंदर बेसिकली ये फुलफिल हो चुका है। अब गाइस बात करते हैं कि यहाँ पे आपको कितने कॉइन्स मिले हैं। तो देखिए अगर मैं परसेंटेज वाइज यहाँ पे बात करूँ, स्पेशली मेरे पोर्टफोलियो की बात करूँ, तो मैंने बीटीसी, इथेरियम और XRP तीनों के ऊपर निकाल के देखा तो यहाँ पे जो है अराउंड 24% से लेकर 21% तक का रिकवरी मेरे को यहाँ पे जो है देखने को मिल रहा है। साथ में जब मैंने अपनी वीडियोस के ऊपर कमेंट्स वाले बॉक्स के अंदर कई सारे लोगों के कमेंट्स वगैरह आने लग गए थे, तो वो लोग भी यही कह रहे थे कि 21 से लेकर 30% तक की रिकवरी जो है ऑलमोस्ट ऑन ऑल जितने भी कॉइन्स थे उन लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रही है। अब गाइस पहले बात करते हैं कि यहाँ पे आपको जो विड्रॉल्स के कॉइन्स वगैरह देखने को मिल रहे हैं उनको आपको ट्रांसफर वगैरह कैसे करना है, कैसे विड्रॉल करना है। तो देखिए उसके लिए सिंपली आप क्या कर सकते हैं, या तो आप WazirX के ऊपर अकाउंट वगैरह क्रिएट कर सकते हैं जो कि इंडियन एक्सचेंज प्लेटफॉर्म है, अगर आपको इंस्टेंटली आईएनआर के अंदर यहाँ पे विड्रॉल वगैरह करना है तो, वरना सिंपली आप बियांस के ऊपर यहाँ पे जो है क्रिएट कर सकते हैं। दोनों की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। अब गाइस यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे सिंपली आपको जो है अपने फंडिंग वाले सेक्शन के अंदर आना पड़ेगा। यहाँ पे आपको अपना वॉलेट का सिस्टम दिख जाएगा, या फिर आप ऊपर डिपॉजिट वाले बटन के ऊपर भी क्लिक करके डिपॉजिट कर सकते हैं। अब गाइस यहाँ पे आप ट्रांसफर कैसे करेंगे, जैसे कि WazirX में भी आपको सारे जो है यहाँ पे जो है टोकन्स वगैरह के यहाँ पे जो है आपको वॉलेट्स वगैरह दिख जाते हैं। तो मान लीजिए अगर मुझे बीटीसी यहाँ पे जो है विड्रॉल करना है तो सिंपली मैं बीटीसी के ऊपर क्लिक करूंगा। अब यहाँ पे मेरे कॉइन्स आ चुके हैं कि कितने मेरे पास में विड्रॉवेबल कॉइन्स है, तो यहाँ पे सारे के सारे आपको एक साथ ही विड्रॉल करने हैं, ऐसा नहीं करना कि टुकड़ों में विड्रॉल कर लो। अब गाइस यहाँ पे आपको सिंपली रिसीवर का एड्रेस डालना है। तो अगर आप मान लीजिए बियांस वगैरह यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे सिंपली तरीके से आपका जो भी बीटीसी का एड्रेस होगा वो सिंपली तरीके से आपको इंसर्ट करना है। तो जैसे मैं डिपॉजिट बटन के ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पे मेरे को सिंपली जो है बीटीसी का ही नेटवर्क सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा सिंपली यहाँ पे एड्रेस वगैरह आ चुका है। तो गाइस यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, आप आपको यहाँ पे सिंपली एड्रेस डालना है। तो यहाँ पे मेरा ऑलरेडी जो है सेव है एड्रेस बियांस का, तो अगर आपका सेव वगैरह नहीं है तो यहाँ पे आप अपना एड्रेस डालकर सेव वगैरह करवा सकते हो। अब गाइस जैसे आप एड्रेस डालेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे एक आपकी नेटवर्क फीस वगैरह यहाँ पे लगनी चालू हो जाएगी। और यार ये नेटवर्क फीस को हटाने का कोई भी तरीका नहीं है। अगर आप कोई सा भी वॉलेट यहाँ पे यूज में लेने वाले हो, ये बाय डिफॉल्ट ही जो गैस फीस या जो नेटवर्क फीस होती है वो यहाँ पे लगने वाली है। प्लस अगर मैं आईएनआर के अंदर बात करूँ तो मेरा कुछ सोलह हज़ार रुपये के आसपास ये क्लेम बन रहा है आईएनआर के अंदर और कुछ दो सौ रुपये के समथिंग मेरी यहाँ पे फीस वगैरह लग रही है। तो गाइस आपको यहाँ पे एड्रेस डाल के अपना सिंपली जो टू फैक्टर जो ऑथेंटिकेशन कोड होता है वो सिंपली आपको डालना है। और जैसे आप बेसिकली सेंड बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपके जितने भी बीटीसी कॉइन्स वगैरह होंगे वो इस एड्रेस के ऊपर एक बार जैसे वेरिफिकेशन कंप्लीट होगा सिंपली तरीके से ट्रांसफर हो जाएंगे। इसके पहले भी मैंने यूएसडीसी कॉइन्स यहाँ पे ट्रांसफर किए थे, ऑलमोस्ट 48 आवर्स लगे थे और ट्रांसफर हो गए थे। और मुझे भी लगता है कि इन कॉइन्स को भी ट्रांसफर करने के अंदर ऑब्वियसली बात है इतना ही टाइम लगेगा। तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि अगर आप लेट सपोज लॉन्ग टर्म के लिए होल्डिंग रखना चाहते हैं तो बियांस के ऊपर डेफिनेटली आप जा सकते हैं। लेकिन अगर आपको इंस्टेंटली यहाँ पे आईएनआर के अंदर विड्रॉल करना है तो सिंपली आप WazirX के ऊपर जाकर के अपने जो कॉइन्स है वो आईएनआर के अंदर कन्वर्ट करा सकते हैं, एक बार जैसे WazirX के ऊपर ट्रांसफर वगैरह हो जाते हैं। तो अब गाइस बात करते हैं कि क्या यहाँ पे आपको 100% रिकवरी मिलने वाली है, 100% क्या आपको अपना पैसा यहाँ पे मिलने वाला है। तो मैंने इनके जब एफएक्यूज पढ़े तो देखिए अभी राइट now यहाँ पे अगर आपको टोकन्स के अंदर विड्रॉबल कॉइन्स वगैरह नहीं दिख रहे तो उसके दो रीजन हो सकते हैं। अगर देखिए अगर आप वीआरटी क्रेडिटर्स है, ठीक है, और आपने आरडी के अंदर पार्टिसिपेट किया था और मान लीजिए आपने अपने सारे कॉइन्स को ही आरडीए के अंदर पार्टिसिपेट किया था और उनकी सभी की जो बिडिंग है वो यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुकी थी और ऑलरेडी आप विड्रॉल मार चुके हो, तो भाई आपको आगे जो है कोई भी पैसा नहीं मिलने वाला है, आपके जितने भी क्लेम्स है वो यहाँ पे राइट ऑफ किए जा चुके हैं। अगर आप पीआरटी क्रिएटर्स है या फिर वीआरटी क्रिएटर्स है जिन्होंने भी आरडीए के अंदर पार्टिसिपेट वगैरह नहीं किया था तो उनको अब यहाँ पे कॉइन्स वगैरह दिखने वाले हैं, जिनका मैं रिकवरी परसेंटेज आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, 21 से लेकर 30% तक का आपको रिकवरी यहाँ पे जो है दिखने वाला है। अब ये आपको जितना भी पैसा दिया जा रहा है vauld के पास में जितनी भी लिक्विड असेट्स है उसमें से दिया जा रहा है। ऐसा नहीं कि vauld के पास में पैसे खत्म हो गए, उनके पास में पैसे हैं, लेकिन वो सारे पैसे जो है इलिक्विड असेट्स के अंदर पड़े हुए, यानी कि उनको भी राइट now encash नहीं किया जा सकता। तो देखिए अगर मैं इनकी लाइबिलिटीज और असेट्स की यहाँ पे बात करूँ तो 325 मिलियन डॉलर से भी ज्यादा के इनकी vauld की टोटल लाइबिलिटीज थी जो इनको क्रेडिटर्स को पे करनी है। और असेट्स की बात करूँ तो 115 से 120 मिलियन डॉलर के समथिंग इनकी जो है बेसिकली असेट्स थी, जो कि यहाँ पे लिक्विड असेट्स थी, जो कि 36% होती है टोटल लाइबिलिटीज की। और 146 मिलियन इनके पास में और पड़े हुए हैं, लेकिन ये सारे के सारे पैसे अभी राइट now block हो रखे हैं, यानी कि ये अल्टीमेटली इनकी लिक्विड जो इलिक्विड असेट्स होती है उसका बेसिकली यहाँ पे पार्ट है। अब गाइस बात करते हैं कि ये पैसे मिलने के बाद में ये जो इलिक्विड असेट्स है जैसे यहाँ पे रिकवरी के अंदर जाती है, मतलब ये जैसे लिक्विड के अंदर कन्वर्ट होगी उसके बाद में आपको अपना रिमेनिंग यहाँ पे पैसा मिलेगा। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो 100% रिकवरी तो नहीं, लेकिन एटलीस्ट मैक्सिमम रिकवरी अगर आप यहाँ पे कर सकते हैं। लेकिन उसके भी यहाँ पे देखिए ऑब्वियसली बात है सारी चीज़ें यहाँ पे होप पे हैं कि जैसे इनकी इलिक्विड जो असेट्स है कब यहाँ पे जो है लिक्विड के अंदर यहाँ पे जो है कन्वर्ट होगी। तो अगर मैं इलिक्विड असेट्स की यहाँ पे समरी वाइज बात करूँ तो जैसे अगर मैंने बताया कि इनकी जो इलिक्विड असेट्स है टोटल एक सौ पचासी मिलियन डॉलर की या एक सौ छियासी मिलियन डॉलर की, वो तीन पार्ट के अंदर यहाँ पे बटी हुई है। एक काउंटर पार्टी ए है, फिर उसके बाद में कॉइन लॉन करके है और फिर फ्लिप वार्ड करके जो कि इंडिया की कंपनी है। तो काउंटर पार्टी जो ए है उसने कुछ लीगल प्रोसीडिंग कर रखी है इनके डायरेक्टर्स के अगेंस्ट में, और जो कॉइन लोन है उसने बैंक्रप्सी वगैरह फाइल कर रखी है, उसका भी लिक्विडेशन वगैरह चल रहा है। और जो फ्लिप vauld है जो कि इंडिया की इनकी जो एंटिटी थी तो उसको ईडी ने यहाँ पे फ्रीज वगैरह कर रखा है, तो उनकी भी कोर्ट वगैरह के अंदर प्रोसीडिंग वगैरह चल रही है। अब ये पूरा का पूरा पैसा यार कब जाकर हम जो है लिक्विड के अंदर कन्वर्ट होगा इसका कोई भी एस्टिमेट यहाँ पे टाइम नहीं है, लेकिन vauld ये कह रहा है कि 2 से 3 साल भी इसको बेसिकली यहाँ पे ले सकते हैं, तो आपको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा वेट वगैरह करना पड़ सकता है ये जब तक सारी की सारी जो है इलिक्विड असेट जो है लिक्विड के अंदर कन्वर्ट नहीं होती। Guys hope you like this video, और Telegram Channel को ज्वाइन करना मत भूलिएगा, ओपन चैनल होगा, आप लोग अपने एक दूसरे से यहाँ पे डिस्कशन वगैरह कर सकते हैं, लेकिन प्लीज स्पैमिंग वगैरह मत कीजिएगा वरना मैं आप लोगों को ब्लॉक वगैरह कर दूंगा।
साथ में गाइस यहाँ पे मैंने vauld के ऊपर जो है पूरी की पूरी जो है प्लेलिस्ट बना रखी है, अगर आपको पास्ट अपडेट वगैरह देखने हैं तो प्लीज़ इन वीडियो के थ्रू आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। और इसके अलावा फ्यूचर के अंदर कोई भी अपडेट आएगा तो डेफिनेटली सबसे पहले आपको हमारे चैनल के ऊपर देखने को मिलने वाला है।